हलो दोस्तो मेरा नाम है सजबूल और आप सभी का मेरी टूचनेर पर फिर से बार बहुत बहुत स्वागात है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में क्या बताने वाला हूं तो साथ आप लोग इस्क्रीम पर देखी रहे होंगे दोस्तो जैसे कि मैं सेटिंग में जाता हूं फिर भी मेरा वाल पेपर यानगी दोस्तो बैक्राउंड में आप लोग देख सकते हैं मेरा ट्रांस्पेरेंट में मेरा इमेज देख रहाऊगा यानिके दोस्तों मेरा फोटो देख रहाऊगा अगर दोस्तों मैं यूट्यूब को ओपन करूँ फिर भी यहाँ पर भी आप लोग देख लिए मैं कहीं भी जाओं दोस्तों तो मेरा फोटो आप लोग देखी रहे होंगे ऐसे के से किया चलिए मैं आज की इस वीडियो में अपध्रों को बताचा गा तो अगर मैं आपaron पता दोश्तों तो यह करना बहुत ही आसन है यही में पूरा फुर टोटोरियल इसी गीवेघ्यों में आप बाताना वाला उतों आपको जैसे यहीं तो अधिति पर आप आप देख सकते हैं कि मेरा वाल पेपर दिखाए दे रहा कहीं भी यूटूब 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 इस्टूडियो कहीं पर भी आप जो हर जगह आपका फोटो ही दिखेगा ट्रांस्पेरेंट में तो यह कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आप लोगों को यह बतान हैं और उसको अगर चैनल पर नहीं है तो पहले सबसे पहले जो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना और उसको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को भी लाइक का देना तो चलिए उस तो अब मैं आप लोगों को पताता हूं यह आप कैसे लाइक करने का तो जैसे मेरा यहांपर आगया आप इसको अप्लाइक करने जाएंगे तो यहां पर जो ही इसको में थोड़ा बीच लेम और आता हूं और अप्लाइक करने तो ट्रांसपरेंट वैल-पेपर बिटा यह आपके डिवेस में अभी तक नहीं आ रहा होगा जैसे लग चुका है तो चलिए मैं आप लोगों बताता हूं कि यह अपसन आपको कैसे मिलेगा एंड जो आप कैसे वाल पर सेट करते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देए चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लिए कि एसे वीडियो में चैनल पर आपको मिलते ही रहेग तो चलिए मैं अब आप लोगों बताता हूं सबसे पर आपको क्या करना है चलिए मैं सुरू से बताता हूं सेटिंग में जाता हूं और सबसे पहले में अनिस्टॉल कर देता है यानिक दोस्तों कि लिए डटा कर दता हूं मैं थीम अप्लिकेशन तो अभी जैसे इसको अनि तो उसको सबसे पहले आप लोग डाउनलोड करना आप लोगो तो मेरा पहले से डाउनलोड है तो मैं इंस्टॉल करता हूं आप लोग डाउनलोड करके सबसे पहले आपको जो है इंस्टॉल करना ठीए तो मैं आप लोगो लिंक दे रहा हूं नीचे आप लोग डिस्क्रिप् का जो है मेरा updated version है तो इसका लिंग में डिस्क्रिप्रिस में दे दिया हूँ सबसे पहलब जह है इस application को सबसे पहले download कर लिए description में link है मैं बार बार बोल रहा है तो उसको download करके simply से आपको जै मैं जैसे install कर रहा हूँ इसे आप जो है तो यहां पर मैं अब तीम एप्लिकेशन में जाता हूं तो जो है मेरा वो उप्सन आ जाएगा तो इसे में सब कुछ यहां पर बहुत कुछ मतब सब को चैंज हो यहां बहुत ही अच्छा लाग रहा भी देखने में तो इस पर किलिक करना दोस्तों और यहां नीचे आपको आना है देख लिए पर जैसे ही मैं सुरु से बताता हूं पिर से तीम अप्लिकेशन को ओपन करना है आपको उसके बाद यहां पर profile पर जाना है और उसके बाद नीचे इस पर डाउन करना है याप बेस्ट फीचर जो आपको देखने को मिल जाएगा अपडेटर बर्ज बर्जण डाउलोट करेंगे उसके बाद यह उपस Кон आपको देखने में मिलगा तो इसको किलिक करना है और यहां पर transparent wallpaper आप लोग देख लिए तो इस पर भी किलिक कर देना है देख सकते हैं मैं transparent wallpaper पहले से सेट करके रखा हूं तो मेरा आ गया और तो एक फीचर यहां पर और भी एक आपको दिख रहा होगा Mac background white तो इस पर आप जैसे ही किलिक करेंगे तो जीतना भी background यहां सब कुछ यह कोई भी wallpaper रहेगा सब कुछ यहां पर white हो जाएगा और transparent wallpaper और भी देखने में बहुत ही अच्छा लगने लगेगा तो जैसे कि मैं यहां पर फिर से जाता हूं थी मैं और यहां पर मैं दूसरा करा तो मैं दूसरा image को ही ले लता हूं तो बस आप लोगों को दिखाने के लिए कर रहा हूं आप लोग जो है अपने साथ जो भी image आपको set करना आप कर लिजे तो मैं इसको कर लिया आप जो है दोस्तों यहां पर देखते हैं बैग्राउंड white हो चुगा पूरा और देखन लेता हूं तो इसको जो आप राख सते हैं या फिर से अगर आप लोग क्लिक करेंगे तो डी एक्टिवेट हो जाएगा ठीक है तो चलिए मैं यहां पर कोई वाल पेपर ही स्वरी ट्रांस्परेट वाल पेपर ही में सेट कर लेता हूं उसके बाद कुछ भी एक्जम्पली म तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और कोई भी देखेगा तो बोलेगा हां यार कैसे किया पुछेगा तो यार वीडियो को थोड़ा बहुत सेर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में और चैनल पर नहीं सबसे पहले सबस्क्राइब कर लिजे बहुत ही अच्छा देखने में